हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 से संबंधित आपके प्रश्न लगातार काफ़ी ज़्यादा संख्या में आ रहे थे और आप सभी को बहुत बहुत बधाई कि आप अपना कुछ समझकर, अपना मित्र, अपना दोस्त, अपने सर, अपना अग्रज जो भी समझकर आप प्रश्न पूछ रहे हैं और एक विश्वास बनाए रखें, उसका आप सभी का आभार। अब एक इम्पॉर्टेंट प्रश्न लगातार आ रहा था, हालांकि इस पर मैंने डिटेल वीडियो बना लिया था कल ही कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट के ऊपर मैंने पूरा बना लिया है, ठीक है ना। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट से रिलेटेड आपके प्रश्न आ रहा था कि सर कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जिसको हम लोग चरित्र प्रमाण पत्र भी बोलते हैं, कितना पुराना होना चाहिए? सबसे बेसिक सा क्वेश्चन। क्या 2010 का जो बना है, 2011 का, 2013, 2017 आदि वर्षों का जो भी बना है वो चल जाएगा? या मेरा बीएड या बीटीसी का नहीं मिल रहा है तो ग्रेजुएशन का, हाई स्कूल का, इंटर का जो भी चरित्र प्रमाण पत्र वो चल जाएगा? इसके अलावा अपने ज़िले का हो कि मैं किसी और अन्य ज़िले से बनवा लूँ जहाँ पर मेरा कहीं रिलेशन है, जो भी है क्रियाकलाप है, तो वो चल जाएगा। इस पर बहुत स्पष्ट जानकारी देने वाला हूँ। दूसरा एक हेल्थ सर्टिफिकेट के ऊपर प्रश्न आ रहा था कि इसके बारे में भी सर डिटेल बता दीजिए, जैसा आपने कैरेक्टर के बारे में बताया वैसे इसके बारे में, निवास प्रमाण पत्र के बारे में भी थोड़ी सी इसमें स्पेशल जानकारी आपको दूंगा। और एक इम्पॉर्टेंट प्रश्न एक बहन ने मॉर्निंग में ही पूछा और काफ़ी दिनों से ये प्रश्न आ रहे थे, यानी इसकी संख्या थोड़ी ज़्यादा कि सर तलाक हो गया है तो कहाँ का निवास आ, आ, लगेगा, प्रूफ, आईडी प्रूफ जो है वो कहाँ का बनाना पड़ेगा, कहाँ का एड्रेस होगा, तो इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे। और जैसा आप सभी से वादा किया था कि not even a single point, आपका सिंगल भी समस्या रहेगी तो उस पर वीडियो बनाकर मैं आप सभी तक अपने ज्ञानानुसार, अपने सामर्थ्यानुसार और जो भी कहीं से मुझे जानकारी प्राप्त होती है जो ऑथेंटिकेटेड होती है उसके जरिए आप तक पहुंचाने का कार्य करता रहूँगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि जितना मैं आपको मोटिवेट करता हूं उतना आपके लाइक्स और आपके कमेंट्स जो हार्ट टचिंग होते हैं बहुत अच्छे लगते हैं और मुझे मोटिवेट करते हैं आप लोगों के लिए मेहनत करने के लिए, ठीक है। तो फटाफट शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को शेयर करना मत भूला करिए और लाइक करना मत भूला करिए, ठीक है। और आपके व्यक्तिगत जो भी प्रश्न हो वो जरूर पूछ लिया करिए। अब आ जाते हैं एक एक प्रश्नों के जवाब आराम से देने के। सबसे पहले प्रश्न से स्टार्ट करते हैं आ, कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है कितना पुराना चलेगा, क्योंकि कल का वीडियो जब मैंने बनाया तो ये क्वेश्चन क्वेश्चन की भरमार बढ़ने लगी, तो मैंने सोचा कि अब इसको और भी ज़्यादा ना बढ़े, अभी इसी पर करंट में आपको प्रश्न का जवाब दे दूं ताकि आप परेशान बिल्कुल ना हों। तो सबसे पहले कैरेक्टर सर्टिफिकेट दो बनवाने हैं। गैजेट ऑफिसर जो होंगे, यानी कि जो राजपत्रित अधिकारी होंगे, जिन जिनका गजट जारी करने का जिनके पास अधिकार होता है, जिनके खुद स्टैंप होते हैं, जिनके नाम से सारी चीज़ें चलती हैं, वो अपना साइन कर देंगे तो वो वैलिडेट हो जाती है हर जगह, ठीक है। उनकी उनसे बनवाना है, ठीक, पहली बात। दूसरी बात, वो अब मान लीजिए आप रहते हैं, मैं मान लीजिए प्रयागराज में आप रहते हैं, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, प्रयागराज ज़िले में आप रहते हैं और कोई आपके संबंधित चाचा ताऊ नाना रिलेशन लग जाता है ना, अपने अपने रिलेटिव्स हम, हम लोग ढूंढ लेते हैं जो कहीं ना कहीं अच्छे पद पर रहते हैं। मान लीजिए वो कानपुर में हैं, ठीक है, ए ग्रेड के ऑफिसर हैं, चाहे डीसी हों, आईएएस हों, आईपीएस हों, जो भी हों, जो भी हों, एनी how, तो उनसे आपका संबंध है, तो आपने पूछा कि सर उनसे हम बनवा सकते हैं, बनवा सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं। क्यों? जिला, जिस ज़िले में आप रहते हैं उस ज़िले का सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आपका होना चाहिए, पहली बात। क्योंकि वो कहाँ पे हैं कहाँ नहीं है, आपका जो चरित्र है, जो भी चीज़ें हैं वो उनसे एसोसिएट होना चाहिए। हालांकि चरित्र प्रमाण पत्र में ये भी मेंशन रहता है कि आ, इनके इनका चरित्र बहुत बेहतरीन है या बहुत अच्छा है और ठीक ठाक हैं ये, लेकिन मेरा इनसे कोई ब्लड रिलेशन नहीं है, इनसे मैं इतने महीनों से या इतने हफ्तों से इतने दिनों से टच में हूँ, ये सारी चीज़ें वो लिखते हैं, फिर अपना स्टाम्प यहाँ पर करके सिग्नेचर कर देते हैं, ठीक है। दूसरी बात, कितना पुराना होना चाहिए? बहुत पुराना नहीं होना चाहिए। यानी कि जो मित्र पूछ रहे थे कि मेरा बीएड या बीटीसी का नहीं है तो ग्रेजुएशन वाला लगा सकता हूँ या हाई स्कूल इंटर वाला लगा सकता हूँ। देखिए, मुझे जहाँ तक जानकारी है कि आपका रिसेंट का यानी छः महीने पहले तक का हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। हर डॉक्यूमेंट को, हर चीज़ों को छः महीने से क्यों रिलेट किया जाता है? ताकि ज़्यादा पुराना ना प्रमाणित किया जा सके। करंट का रहेगा तो आराम से प्रमाणित कर लेंगे और आपको तुरंत ऑथेंटिकेट कर देंगे, ठीक है। तो उसको परेशान होने की आवश्यकता आपको नहीं है। हालांकि जिन्होंने करंट ईयर्स में, ध्यान से समझिएगा, कैरेक्टर पर एक एक प्रश्नों को जो हो सकते हैं, जो मैं सोच रहा हूँ कि ऐसे प्रश्न भी आ सकते हैं आने वाले समय में, तो उसका भी उत्तर देने की कोशिश कर रहा हूँ कि जैसे आपने बीएड अभी करंट में पास किया है या आपने बीटीसी करंट में पास किया है, ठीक है ना, तो आपका जो एक कॉलेज का जो कैरेक्टर रहेगा वो माना जाएगा, परेशान बिल्कुल मत होइए, एक वो मान लिया जाएगा। दूसरा, आप किसी से भी, जैसा मैंने एक ग्रेड बोला ना, चाहे आपके चीफ मेडिकल ऑफिसर हों, सी एच ओ हों, पशु चिकित्सा अधिकारी हों, जो ए ग्रेड के अंतर्गत आते हैं, डी सी हों, आपके आई एस हों, I P S हों, वीडियो, वीडियो भी इसके अंतर्गत आ जाते हैं, चिकित्सालय के जो ए ग्रेड के चिकित्सक होते हैं। हाँ, आपके राजकीय, राजकीय जहाँ वर्ड यूज़ है, राजकीय आपका विद्यालय है, राजकीय आपका विश्वविद्यालय जो भी है, महाविद्यालय है, कॉलेज है, तो उनके प्रधानाचार्य भी उसको ऑथेंटिकेट कर सकते हैं, वो भी राजपत्रित अधिकारी के अंतर्गत आते हैं। तो ये कुछ आपके कॉमन प्रश्न है जिसका मैंने जवाब दिया है करेक्टर सर्टिफिकेट के ऊपर। अब दूसरा प्रश्न आ जाता है हेल्थ सर्टिफिकेट के ऊपर। तो अभी मुझे इस पर वीडियो बनाना था, लेकिन अभी करेंटली ही रोहन जी का आभार कि इन्होंने तुरंत प्रश्न ही पूछ दिया, तो मैंने सोचा कि अब इस पर वीडियो ही बना दिया जाए इसी में ही कि सर इसी तरह हेल्थ सर्टिफिकेट का भी जानकारी दे दें, कब क्या लगता है, काउंसलिंग पर लगता है, क्या लगता है, क्योंकि ये इन्होंने अभी करंट में पूछा है जो मैंने आपका करेक्टर पे बनाया है, ठीक है। तो आभार आपका, और आपके प्रश्न की वजह से और लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाएगा।
तो हेल्थ सर्टिफिकेट देखिए ध्यान से समझिएगा, स्वास्थ्य प्रमाण पत्र जो होता है वो आपको अभी नहीं बनाना है या अपने से नहीं बनाना है, पहली बात, ठीक है, नो डाउट। दूसरी बात, जो हेल्थ सर्टिफिकेट होता है ये नियुक्ति यानी कि पार्टिकुलर आपका जब जिला अलॉट हो जाता है, ध्यान से समझिएगा, जब आपको जिला मिल जाता है कि ये पार्टिकुलर आपका जिला है, मेन जो नियुक्ति अधिकारी आपका होता है वो होता है उस पार्टिकुलर ज़िले का बीएसए अधिकारी, यानी कि आपका जो बीएसए अधिकारी होता है वही नियुक्त करता है सारी चीज़ें। तो नियुक्ति होने के यानी कि पार्टिकुलर आपका कि इस ज़िला इस ब्लॉक तक आप सीमित हो गए, तो उस ज़िले में होगी, उसी ज़िले के आपके जिला अस्पताल में जाकर आपका बनवाना होगा। और ये आपका जो मेन अधिकारी होता है नियुक्ति का, कौन, बीएसए, उसके द्वारा जारी कर दिया जाएगा। क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है पिछली भर्ती में कि आप अपने तरीके से बनवा कर ले गए हैं, वो मान नहीं किया गया है, उनके द्वारा भेजा जाता है आपको उस पार्टिकुलर जिस ज़िले में आपकी नियुक्ति होनी है। ध्यान से समझिएगा, जो ज़िला आपको अलॉट हुआ है उस ज़िले के आपका जो जिला अस्पताल होता है वहाँ पर आपको भेज दिया जाता है। वहाँ जाकर आप, उसका कोई चार्जेस नहीं होते हैं, आमतौर पर मैंने जितना जाना है चार्जेस नहीं होते हैं, वो बीएसए द्वारा ही भेज दिया जाता है। और कुछ ऐसा प्रारूप होता है, अगर मैं दिखाऊं तो ये पार्टिकुलर सैंपल जो है आपके सर्टिफिकेट ऑफ फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर जिस पार्टिकुलर आपको बीएसए आपकी तैनाती जिस ज़िले के प्राथमिक विद्यालय में होगी उस ज़िले के आपके जो राजकीय आपका हॉस्पिटल होता है, ज़िले का जो जिला अस्पताल होता है उसमें जाकर आपको बनवाना है। तो उसका पर्टिकुलर ऐसा सैंपल होता है, आपके पर्टिकुलर ज़िले के अस्पताल का नाम दिया रहेगा। फिर यहाँ पर उसका आपका ओपीडी नंबर जो रहता है उनका मेंशन जो होता है रजिस्टर में वो मेंशन होगा, इधर डेट रहेगी, फिर इधर डिटेल में आपका ये रहेगा कि ये पर्टिकुलर आपका नाम, एम्प्लॉयमेंट के लिए किसके लिए, एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए आपका हो जाएगा। यहाँ पर कुछ एक आध चीज़ आपके बारे में डिटेल रहेगी। फिर यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन करके आपका यहाँ से सर्टिफिकेशन होगा कि हाँ I do here by, फिर उनका स्टैंप लग जाएगा और सिग्नेचर हो जाएगा। इधर आपका डेट और टाइम सारी चीज़ें मेंशन कर दी जाएंगी, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आपका एक सैंपल है कैसे क्या होने वाला है। तो लास्ट में इस प्रकार का आपका सिग्नेचर एक तरफ हो जाएगा आपका कि I declare that I have not been examined medically before for illness, और सिग्नेचर आपका यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे सुप्रिटेंडेंट जो होंगे डिस्ट्रिक्ट ज़िले के, और यहाँ पर चीफ सुपरिटेंडेंट जो होंगे सीएमओ जिनको हम लोग बोलते हैं, उनका सिग्नेचर हो जाएगा। तो ये पर्टिकुलर आपका क्राइटेरिया रहा कि हेल्थ सर्टिफिकेट कैसे बनेगा, कब बनेगा। हाँ, और ये सारी चीज़ें आपकी कहाँ सबमिट होगी, काउंसलिंग काउंसलिंग का तो कुछ क्रियाकलाप नहीं है, तो बीआरसी पर, ब्लॉक रिसोर्स सेंटर जिसको हम लोग बोलते हैं ना, ब्लॉक संसाधन केंद्र जो बोलते हैं, वहाँ पर आपकी दो कॉपी सबमिट हो। ध्यान से समझिएगा, हाँ इसके ऊपर भी एक बहन ने शायद प्रश्न किया था कि सर जो दो कॉपी सबमिट होगी उसमें क्या ओरिजिनल ओरिजिनल वाला ही सबमिट होगा या इसका फोटोकॉपी मेन कॉपी कहाँ सबमिट होगी? तो याद रखिएगा, इस फोटोकॉपी कराने के लिए मैंने आपको बोला था कम से कम सात से आठ आपकी पूरी फाइल बना लीजिएगा फ़ोटो स्टेट्स डॉक्यूमेंट्स की, क्योंकि जब विद्यालय पर आप नियुक्त होंगे तो कार्यभार प्रमाण पत्र भी आपको भरना पड़ेगा कि आपने कार्यभार अपना ले लिया है यहाँ पर, तो उसका भी आपका लगेगा, है ना। तो उसको लेकर आप सारी चीज़ें तैयार रहिएगा। और फिर ऐसा ना हो कि आपके मेन डॉक्यूमेंट आपके बीएसए ऑफिस में सबमिट हो जाएंगे तो फिर वहाँ पर आप जाएं फिर उनसे मांगे तो एक बैड इंप्रेशन पड़ेगा। तो अपने आप फोटो स्टेट ज़्यादा से ज़्यादा करा के रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, निवास प्रमाण पत्र। निवास प्रमाण पत्र के बारे में मैंने बता दिया, पाँच साल का आपका वैलिडेट होना चाहिए, तभी माना जाएगा कि आप पाँच साल से यहाँ निवासी हैं, पहली बात। दूसरी बात कि आपका पार्टिकुलर छः महीने का इसलिए बोला जाता है कि आपका जब काउंसलिंग तिथि या जब आप जिला भरेंगे तो उससे पहले का होना चाहिए कम से कम छः महीने का, तो आप वैलिडेट माने जाएंगे, ध्यान से समझ लीजिएगा। इसके अलावा आपका हाँ निवास प्रमाण पत्र के ऊपर ये दो कॉमन चीज़ें रही हैं। और हाँ, इससे इम्पोर्टेंट बात है, ये इसी से रिलेट कर जाता है कि सर मेरा तलाक कुछ बहनों का था, ऐसा कुछ क्रियाकलाप, तो मैंने अच्छे से बता दिया है कि फॉर्म भरते समय अगर आपने फॉर्म में अप्लाई कर दिया कि मेरा शादी हो चुका है तो आप फिर वहाँ पर आपका पति के घर का सारा चीज़ लगेगा। अगर आपने वहाँ पर अप्लाई किया था, शादी नहीं हुआ है और अब जाके शादी हुआ है, तो अपने पिता का ही चलने दीजिए, परेशानी वाली बात नहीं है। और आपका तलाक हो चुका है और आपका निवास और आईडी प्रूफ में उनका मेंशन है, यानी कि आपके पति के साइड का मेंशन है, तो आप उसको संशोधित करा दीजिए। बाद में एक एफिडेविट आपका लग जाएगा और आपका तलाक वाला जो भी क्रियाकलाप है ये कोर्ट का, वो एक सर्टिफिकेट लग जाएगा, तो उसको लेकर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, अपना आप संशोधन करा सकती हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट्स रहे। इसके अलावा इसके अलावा जो भी आपके व्यक्तिगत प्रश्न हो आप बेझिझक पूछिए, कहीं भी आपको इसका उत्तर ना मिल रहा हो तो मैं अपने ज्ञानानुसार, सामर्थ्यानुसार और जो चीज़ मुझे नहीं पता होती मैं उसको सर्च करता हूँ, लोगों से कंसल्ट करता हूँ जो जानकार होते हैं, तो ही आपके समक्ष लेकर आता हूँ, वरना नहीं पता तो नहीं पता मुझे, ठीक है। और बस ये कोशिश रही है मेरी। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक आपका मुझे मोटिवेट करता है ताकि मैं प्रत्येक दिन उठते ही आपके बारे में सोचूं और आपके लिए वीडियो बनाऊं पॉजिटिव इंप्रेशन के साथ। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों का लाभ हो सके और वो परेशानी उनकी दूर हो सके। और चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Best of luck, thank you so much.